ओके नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूँ CA SANKALP KANSTIYA, स्वागत है आपका इस नए सेशन में boss. So SCMP and SFM दोनों का अब रिवीजन STRATEGY तुम लोग के साथ डिस्कस करने वाला हूँ। इट इज नाउ टाइम कि अपन लोग एटलीस्ट एग्जाम के पहले दो बार रिवाइज कर ले। सो आइदर आप दोनों ग्रुप दे रहे होगे या सिंगल सिंगल ग्रुप दे रहे होगे, as the case may be. So please listen to this video till the end, काफी हेल्पफुल होगा आपको। प्लस ये जो पीडीएफ है जो मैंने आप लोगों के लिए बनाया है, अ, बहुत सोच समझ के ये वर्कआउट किया है। So I will share this on my Telegram channel which is in the description box, वहाँ पे आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा। कुछ जनरल चीजें जो आपको याद रखनी है, ठीक है। सो ये things to do please religiously follow करना। जाकिर खान का मैं एक कॉन्सर्ट, अ, भी सुन रहा था, नॉट कॉन्सर्ट बट उसका एक इंस्टाग्राम का एक, अ, रील था। जाकिर खान अपना, अरे भाई सख्त लौंडा। तो मैं कल मेरे लेक्चर में भी यही चीज, अ, यू नो लाइव बैच में डिस्कस कर रहा था। He said a very nice thing, सख्त लौंडा है बंदा बट वेरी फिलोसॉफिकल चीज बोला। वो बोला कि यार देखो ऐसा है कि अभी लाइफ में जब सुबह उठते हो ना तो अपने आप को डिस्कम्फर्ट में पुश कर दो ताकि आगे जिंदगी भर आपको कंफर्ट रहे। या फिर अगर आप कंफर्ट जोन में चले गए ना, then in that case life has its own way to push you in discomfort. तो जिंदगी अपने को पुश करे डिस्कम्फर्ट पे, अपन कंफर्ट जोन में चले जाए और कोई और पुश करे डिस्कम्फर्ट पे, उससे तो अच्छा है ना रोज सुबह उठो, खुद ही अपने आप को थोड़ा पुश करो, डिस्कम्फर्ट में डालो, so that at the end of the day when you are sleeping you are sleeping comfortably. वो मच बेटर है कि खुद से अपने आप को डिस्कम्फर्ट दे दे थोड़ा, in terms of studies, in terms of efforts, everything. शायद मेरे लिए एक, एक एक्स्ट्रा लेक्चर लेना थोड़ा डिस्कम्फर्ट होगा बट रात को चैन की नींद आएगी। शायद आपके लिए तो दो घंटे एक्स्ट्रा पढ़ाई कर लेना एक डिस्कम्फर्ट होगा बट रात को अच्छी नींद आएगी। और वो नहीं करोगे देन इन दैट केस अगर आप कंफर्ट जोन में आ गए, you all know what can happen to either of us. So things to do, यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट है कि आप लोगों का प्लानिंग बहुत अच्छा होना चाहिए। So every day ensure that रात को सोने से पहले नेक्स्ट डे क्या करना है ना, वो प्लान आप लोगों का रेडी हो। मैंने बहुत बार सुना है स्टूडेंट से, सर आज क्या पढ़ूं सोच रहा हूं। अरे ऐसे कैसे हो सकता है? आपका एवरी डे का टू डू लिस्ट रेडी होना चाहिए और उस टू डू लिस्ट को टिक मारने में मजा ही कुछ और होगा, ठीक है। तो से फॉर एग्जाम्पल मैं अगर S C M P S F M का बात करता हूं तो यहाँ पे देखो मैंने लिखा भी है take two subjects together, right. तो अगर मैं SCMP का बात करता हूं, आपने सोचा है कि भाई चलो मॉडर्न बिजनेस एनवायरनमेंट है, कोई चैप्टर है, उसका मैं उसके अंदर और डिटेलिंग में लिख लो कि मैं उसका ये तीन चार कॉन्सेप्ट कॉस्ट ऑफ क्वालिटी करने वाला हूं, अ, फिर बाद में उसमें बिजनेस एक्सेलेंस मॉडल करने वाला हूँ, थियरी ऑफ कॉन्स्ट्रेंट करने वाला हूँ। इसके मैं चार पांच सम करूंगा, इसका थियरी करूंगा, और जैसे ही वो हो जाए आपका गिव अ टिक मार्क, तो वो जो एक सेंस ऑफ अकम्प्लिशमेंट लगेगा ना, मजा आ जाएगा। दूसरा एक ये और चीज क्लैरिटी रखना कि आप लोगों का बैकलॉग ज्यादा बढ़ते ना जाए, because अगर वो बैकलॉग बढ़ते गया ना, फिर बाद में वो मोटिवेशन का लेवल कम होते जाता है। इसके लिए प्लान रेडी होना चाहिए नेक्स्ट डे का। तो मतलब आज रात को सोने से पहले लिख लो कि भाई ये मेरे को कल के दिन पे करना है। रियलिस्टिक रखना अपने प्लान को, एंश्योर करना कि भाई कितने बजे उठना है वो सब भी डिसाइडेड हो कि ऐसे फॉर एग्जांपल भाई छह बजे उठना है अपने को, तो six A M you should get up, से six thirty you should start, ten thirty तक मेरे को ये सारी चीजें कंप्लीट करनी है and I will not use my mobile. फिर सीधा टेन थर्टी को मोबाइल लेंगे, ten thirty to eleven whatever और कुछ काम करना है कर लिया, फिर वापस इलेवन टू टू एक कंटिन्यूअस, uh, शेड्यूल सेट किया है, मोबाइल साइड पे रख दिया। That's how your planning should be and then you have to ensure कि आप इसको, uh, पुश कर रहे हो अपने आप को टू गेट that done. हो सकता है इस बीच में आप लोग के कुछ लेक्चर्स चल रहे हो, हो सकता है इस बीच में कुछ लाइव बैचेस चल रहे हो या Google Drive recordings whatever revision lectures आप कुछ देखने वाले हो, तो वो भी उसमें शेड्यूल में डाल दो। Once that is done tick, उसके बाजू में डाल दो भाई, उसके बाद दस मिनट का ब्रेक लोगे, हो गया वो भी टिक, चल अभी आ जाओ काम पे लग जाओ। बैकलॉग अगर बढ़ते जाएगा ना, फिर बाद में वो फीलिंग आता है अरे यार ये सब्जेक्ट छोड़ दूसरा सब्जेक्ट लेता हूँ, and then that is where the disaster begins. तो वो मत होने दो। दो चीज, प्लान रेडी होना चाहिए, प्लान पे टिक मार्क होते रहना चाहिए। मैं नहीं बोल रहा हूं कि प्लान हंड्रेड परसेंट आप एग्जीक्यूट कर ही दोगे, बट अगर एटी नाइंटी परसेंट भी हो गया then in that case we have won a majority battle. दूसरा, बैकलॉग बढ़ने नहीं देना है, दो सब्जेक्ट को साथ में रखो। This was at least my strategy, और मैं जितने रैंकर्स से सुनता हूं उनका भी ये एक चीज मैंने सुना है कि वो लोग दो सब्जेक्ट साथ में, अ, लेके जाते थे, या फिर कोई फर्स्ट अटेम्प्ट भी जो क्लियर हुआ है, जो क्लियर कर रहा है वो दो सब्जेक्ट साथ में लेके चलता था। अगर आपका एक ही ग्रुप है तो से फॉर एग्जाम्पल आप S C M P I D T को कर सकते हो साथ में, अ, से इलेक्टिव एंड डी टी को आप साथ में ले सकते हो। ग्रुप वन में अपना एक S F M law, अ, अकाउंट्स ऑडिट का एक पेयर बना के you can work it out. Writing practice utmost important. मैंने लास्ट वीडियो भी बनाया था that at least मैं कंडक्ट करने वाला हूं ये बार भरपूर सारे test chapter wise, specially for S C M P S F M. Please इसका बेनिफिट ले लेना। मेरे TELEGRAM चैनल पे और मेरे ये डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे मैं गूगल ड्राइव लिंक शेयर कर रहा हूं जहां पे आपको टेस्ट के सारे डिटेल्स मिलेंगे। Please click on that, fill up the form and will send you all the details. Trust me, सबसे बड़ा डिफरेंस, वो जो गेम चेंजर होता है ना, अगर आप वो वन एटीज, वन नाइंटीज वाले हो या थ्री एटीज, थ्री नाइंटीज वाले हो या थ्री सेवेंटीज वाले हो, then in that case वो ट्वेंटी थर्टी मार्क्स का जो डिफरेंस है ना, वो यहाँ पे ही गेम बदलता है। बस ये अगर अगर आपने मैनेज कर लिया देन इन दैट केस ये अपने आप को थोड़ा पुश करके इधर डिसिप्लिन दिखा दिया ना, हो जाएगा। यूज काइजेन अप्रोच। काइजेन क्या बोलता है? स्टेप बाय स्टेप, छोटा छोटा स्टेप लो, मत सोचो बड़ा, अरे पूरा एक एससीएमपी कवर करने का है मेरे को, नहीं, आराम से स्टेप बाय स्टेप लो। और ये स्टेप बाय स्टेप अप्रोच के लिए मैं यहाँ पे आप लोग के पास ये चीज लाया हूँ। ये काइजेन कॉस्टिंग का मेरा पार्ट वन, पार्ट वन करूंगा बस। मेरे लिए एससीएमपी खाली पार्ट वन है, हो गया वो। मेरे लिए एससीएमपी मेरे लिए खाली पार्ट टू है, मेरे लिए एससीएमपी खाली पार्ट थ्री है। That's how your approach should be. ये पार्ट भी मैं अभी डिस्कस करता हूँ। थियोरी अभी इन केस ऑफ एससीएमपी अगर मैं बोलता हूँ, थियोरी के रिवीजन लेक्चर्स है मेरे, प्रैक्टिकल के रिवीजन लेक्चर्स है, चाय विद कॉस्टिंग है, प्लीज उसको रेगुलरली सुनते रहो एंड थोड़ा उस सब का राइटिंग प्रैक्टिस करते रहो। ये पीडीएफ शेयर कर रहा हूँ TELEGRAM चैनल पे, आपको खाली किसी भी जो भी चाहिए आपको उस खाली क्यूआर पे आप क्लिक करोगे ना तो वो क्यूआर ओपन हो जाएगा एंड uh, उससे फिर आपको जो चाहिए आप देख सकते हो। प्रैक्टिकल क्वेश्चन का भी मैंने रिवीजन सीरीज बनाएगा, so please listen to it. Practical question जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए वो भी आपके सारे कवर हो जाएंगे, ठीक है, including standard costing, decision making, all the chapters. Chai with costing, quick quick दस दस मिनट में पूरा कॉन्सेप्ट, दस मिनट में पूरा कॉन्सेप्ट हो गया, दैट्स व्हाट वी वांट। अब इसमें इंपॉर्टेंट होता है कि आप कीवर्ड्स को याद रखो। तो पॉइंट यही है, जितना आप राइटिंग प्रैक्टिस रखोगे टेस्ट के थ्रू, जितना आप ये लेक्चर्स को बार बार सुनोगे, वो कीवर्ड्स आपके दिमाग में सेट होते जाएंगे। एग्जाम में वो लिख कर आओ, I am sure you will crack it this time. Both groups है, मैजिक बुक यूज करना सफिशिएंट होगा आप लोगों के लिए एंड टाइम सेविंग भी होगा। अब मैं जो आप लोगों को बता रहा था कि बॉस पार्ट्स में डिवाइड करो, तो देखो भाई दो रिवीजन पंद्रह दिन, तो मैंने आपको यहाँ पे अगर आप देखोगे मेरा थंबनेल तो मैंने लिखा है भाई पंद्रह दिन में आप लोगों को कंप्लीट करना है। So this is what I meant. ये देखो first revision nine days, second revision six days. कैसे होगा नाइन डेज में revision? Part one three days, part two three days, part three three days. Logically मैंने सेट किया है, डेफिनेटली अचीवेबल है। So part one SCMP perform, और, और यही सीक्वेंस में करना है। मतलब आप कई बार स्टूडेंट्स पूछते भी है सर क्या सीक्वेंस में जाओ, ये फर्स्ट चैप्टर, ये second chapter, third chapter, fourth chapter, fifth chapter, ये ही सीक्वेंस में आपको जाना है, ठीक है। Performance measurement and evaluation, transfer pricing, budgetary control, ये एक पार्ट वन है, गारंटीड इसमें से थर्टी टू थर्टी फाइव मार्क्स आएगा ही आएगा मिनिमम। फिर बाद में यहां से अराउंड thirty five to forty marks आएगा ही आएगा, फिर बाकी का पार्ट वहां से आएगा। सर क्या ऑप्शन में छोड़ना है? विल नेवर सजेस्ट दैट यार, हर चैप्टर का तुम्हारे को रिवीजन अवेलेबल है तो क्यों अपने को छोड़ना है कोई भी चैप्टर को ऑप्शन में। दो घंटा भी अगर बराबर से सुन लिया, और तुम लोग तो स्पीड पे सुनते हो, तो डेफिनेटली दो तीन बार तो हर चैप्टर किया जा सकता है। थोड़ा लॉजिकली उसको सेट कर लो, थोड़ा सा एक्स्ट्रा एफर्ट डाल के, नींद कम करके कर लो हर एक chapter, will be the best thing for you, right. So ये पार्ट में अपना पूरा का पूरा सब्जेक्ट डिवाइड कर दो। आज से आपके लिए एससीएमपी तीन पार्ट में डिवाइड हो गया, ये SCMP one, SCMP two, SCMP three.
अब अपने आप को सोचोगे एससीएमपी ही करना है मुझे, चल तीन दिन का टाइम है, हो जाएगा। थोड़ा माइंड भी अपना एक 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 लाइट फील करेगा। It will also be positive that चल तीन चैप्टर तो कर सकते हैं अपन, तीन चैप्टर तो कर सकते हैं, चार चैप्टर तो कर सकते हैं, क्या बोलता है पब्लिक। तो ये नाइन प्लस सिक्स का STRATEGY प्लीज यूज करो and this will ensure that yes मेरा पंद्रह दिन में दो बार रिवीजन, क्योंकि आपको दो रिवीजन के बिना तो आप दे नहीं सकते, दो बार रिवीजन हो गया। ये अगर हो जाता है प्लस आपने टेस्ट बराबर से लिख दिए ये पार्ट्स के, बता रहा हूं मैं, फिर बाद में then there is no looking back, आपको कोई भी पास होने से नहीं रोक सकता है, ये मेरा गारंटी है। नेक्स्ट एसएफएम का सेम वे पार्ट में डिवाइड कर दिया, ये mutual fund portfolio valuation of security guaranteed चालीस मार्क देके जाएगा, forex derivatives IFM IRM guaranteed चालीस पचास मार्क देके जाएगा, और ये बार तो ज्यादा एक्सपेक्टेशन है बिकॉज आया नहीं है फॉरेक्स डेरिवेटिव्स में से कई बार। एंड मेरा थर्ड पार्ट है वापस से थ्री डेज का, उसमें पूरा theory merger acquisition corporate valuation May twenty three में कैसे थ्योरी ने लोगों को यू नो फेल होने से बचा एसएफएम में, उसका एक वीडियो आ रहा है आज या कल में। स्टे ट्यून, स्टे सब्सक्राइब, आप लोग के लिए वो एक आई ओपनर होगा कि कैसे एक डिफिकल्ट पेपर में एक थ्योरी कितना काम के लिए होता है। सेम वे यहाँ पे भी अगेन कितना boss, nine days, six days, fifteen days है मेरे पास, ये पंद्रह दिन में पूरा का पूरा एसएफएम को दो बार मैं रिवाइज कर लूंगा, एससीएमपी को दो बार रिवाइज कर लूंगा। ऐसे ही आप बाकी टॉपिक्स बाकी सब्जेक्ट्स का भी पार्ट में रख लो, get it done and dusted, plan के साथ एग्जीक्यूट करो। ये सात पॉइंट्स आपको रेगुलरली फॉलो करना है technically, and I am sure we are on the right track. बाकी जैसा मैंने बोला, अगर आपको राइटिंग प्रैक्टिस के साथ थोड़ा टेस्ट देने का कभी भी मन हो, the Google form is ready, just fill it up and you'll get all the customization that you want. Exactly जो आपको चाहिए वो उस हिसाब से काम हो जाएगा। बट पीछे मत हटो। अब सोचा है एक last time four months institute ने रिजल्ट जल्दी निकाला है, पॉजिटिव है अपने लिए, इन केस आप क्लियर नहीं हो पाए, एंड अगर आपका फर्स्ट अटेम्प्ट है तो उसको लास्ट अटेम्प्ट कर दो by following this. We all of us know that how difficult it is to give it again, वापस से वही बुक्स खोलना, and it's not easy, right? So चलो भाई, एफर्ट तो देना ही है, मेहनत तो करनी है, इसी में कर लेते हैं, चार महीना है, कर लेंगे, जान झोंक देंगे, क्या बोलता है पब्लिक। चलो, so please share your thoughts in the comment. इस सात में से कौन सा पॉइंट आपको लगता है जो आप सबसे ज्यादा क्रूशियल यूज करने वाले, definitely share it in the comment and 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 I will be happy to read it. ठीक है, दो कमेंट्स जो आपको लगता है यार सर ये तो मुझे करना ही है, या ये मैं यूज करता हूं रेगुलरली या करना चाहता हूं। ठीक है, बाकी और भी बहुत सारी चीजों के साथ आप लोग के साथ मिलते रहूंगा मैं। एसएफएम के revision lectures coming very very soon, and उससे भी रिलेटेड जो फॉर्मूला शीट्स है वो बहुत जल्द TELEGRAM चैनल पे शेयर करने वाला हूं। बहुत सारी चीजें आप लोग के साथ आने वाली है। स्टे ट्यून, स्टे सब्सक्राइब, hasta la vista करके दिखाएंगे। Take care.